हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं रविंद्र चौधरी, Consultant Optometrist. दोस्तों आज हम बात करेंगे फोटोक्रोमेटिक लेंस के बारे में। ये लेंस क्या होते हैं, इनके क्या-क्या यूज होते हैं और इनका क्या-क्या फीचर होता है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से पीजी लेंस के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि फोटोक्रोमेटिक लेंस क्या होते हैं। तो दोस्तों फोटोक्रोमेटिक लेंस को हम daynight लेंस, धूप छांव का लेंस या आजकल हम इसे ट्रांजिशन लेंस के नाम से भी जानते हैं। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, daynight लेंस यानी कि इस लेंस को दिन और रात दोनों में यूज किया जा सकता है, इसलिए भी इसे daynight लेंस बोलते हैं। साथ ही यह पावर और बिना पावर के भी आते हैं। यदि आपकी आंख में पावर है तो आप पावर के साथ यूज कर सकते हैं, यदि आपकी आंख में पावर नहीं है तो प्लेन नंबर के साथ यूज कर सकते हैं, जिससे आपकी आंख सेफ रहती है। यह लेंस दोस्तों यूज करने के बाद में जैसे ही व्यक्ति धूप में जाता है, लेंस अपना कलर चेंज कर देते हैं और छांव में आते ही अपने वास्तविक कलर में आ जाते हैं, यानी कि यह सफ़ेद हो जाते हैं। इसलिए इसे हम ऑटोमेटिक लेंस भी बोलते हैं। इस लेंस के कलर चेंज होने का केवल एक ही कारण है, यूवी रेज। जब यूवी रेज हमारे लेंस के मॉलिक्यूल को प्रभावित कर देते हैं तो यह लेंस अपना कलर चेंज कर देते हैं। photochromic lens में सिल्वर क्लोराइड नामक मॉलिक्यूल होता है। जब इस लेंस पर यूवी रेज पड़ती है तो सिल्वर और क्लोराइड नामक मॉलिक्यूल टूट जाते हैं, जिसकी वजह से इसका कलर चेंज हो जाता है। जैसे जैसे हम छांव की तरफ जाते हैं, यानी कि यूवी रेज का उस लेंस पर प्रभाव धीरे धीरे कम होता है, उसी रेशियो में यह लेंस अपने वास्तविक कलर में आना शुरू कर देते हैं। जब हम छांव में काफ़ी देर रहने लगते हैं और यह अपने वास्तविक कलर में आ जाते हैं। यह लेंस दोस्तों कांच और फाइबर दोनों में आते हैं। अगर आप कांच का लेंस यूज करना चाहते हैं तो कांच का लेंस यूज कर सकते हैं, यदि आप फाइबर का लेंस यूज करना चाहते हैं तो फाइबर का लेंस यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले हमने वीडियो एक बनाया है कांच और फाइबर लेंस के अंतर के बारे में। तो यदि वीडियो आपने हमारा यह नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको जाकर आप देख सकते हैं, ताकि आपको कांच और फाइबर में अंतर समझ में आए और पीजी लेंस को भी आप अच्छी तरह से डिस्क्राइब कर सकते हैं। और आप अपनी सुविधा के अनुसार फाइबर daynight लेंस या ग्लास daynight लेंस का चुनाव कर सकते हैं, जिससे आपकी आंख सुरक्षित रहे। दोस्तों ज़्यादातर फोटोक्रोमेटिक लेंस ग्रे और ब्राउन कलर में आते हैं। यह टिंट आप अपने पर्पज़ के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। अगर आपका दिन में वर्क ज़्यादा है, यानी कि फील्ड वर्क है, तो आपके लिए ग्रे कलर ज़्यादा सूटेबल हो सकता है।
यदि आपका कार्य नाइट में ज़्यादा है तो आपके लिए ब्राउन कलर काफ़ी सूटेबल हो सकता है, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार अपना टिंट चूज कर सकते हैं। नाइट में ब्राउन कलर इसलिए भी आपके लिए सूटेबल हो सकते हैं क्योंकि यह टिंट रात में कंट्रास्ट को बढ़ा देते हैं, जिससे विजन क्लियर मिलता है और चीज़ें स्पष्ट दिखाई देती हैं, तो आपको काफ़ी अच्छा फील होगा। साथ ही यह लेंस हार्ड कोट और एआरसी कोटिंग दोनों में आते हैं। यह कोटिंग आप अपने पर्पज़ के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। यह लेंस बच्चों तथा किसी भी एज ग्रुप के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं क्योंकि यह हमें यूवी रे से बचाते हैं। दोस्तों, एक सबसे बड़ा डाउट यह भी रहता है कि फोटोक्रोमेटिक लेंस और पोलराइज्ड लेंस एक ही होते हैं, जबकि यह बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि daynight लेंस अपना कलर दिन और रात में अलग-अलग चेंज कर देते हैं, जबकि पोलराइज्ड लेंस दिन और रात में एक ही टिंट देते हैं। तो पोलराइज्ड लेंस और फोटोक्रोमेटिक लेंस में यह डिफरेंस बहुत ही मायने रखता है। तो लोगों के मन में ये भ्रम रहता है कि दोनों लेंस एक ही है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके फीचर के बारे में कि फोटोक्रोमेटिक लेंस के क्या-क्या फीचर होते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला फीचर आपको ये मिलेगा इस लेंस में कि यह लेंस हमें यूवी रेज से 100% बचाते हैं, क्योंकि जब हमारी आंख पर यूवी रेज डायरेक्ट पड़ती हैं तो हमारी आंखों में बहुत सारी बीमारियां होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, जैसे कैटरेक्ट, ARMD जैसी खतरनाक बीमारियां होने की संभावना बनी रहती हैं। तो यह लेंस हमारी आंखों को काफ़ी प्रोटेक्शन देते हैं। दोस्तों, daynight लेंस में टिंट भी अलग-अलग होते हैं, तो आप अपने प्रोफेशन और फैशन के हिसाब से भी इस टिंट का चुनाव कर सकते हैं। जैसा कि आपको हमने पहले बताया कि ब्राउन और ग्रे कलर में यह लेंस अवेलेबल होते हैं, तो आप अपने फैशन के हिसाब से इस टिंट को यूज़ कर सकते हैं। तो daynight lens यूज़ करने पर आपको दिन और रात दोनों के लिए अलग-अलग चश्मे की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि daynight lens दिन और रात में दोनों में वर्क करते हैं, इसलिए भी यह लेंस काफ़ी यूजफुल होते हैं। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो के माध्यम से समझ में आ गया होगा कि फोटोक्रोमेटिक लेंस क्या होते हैं और इनके क्या फीचर होते हैं। यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर हमारे नए हैं तो रेड वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आंख से संबंधित कोई भी वीडियो मैं आपके सामने लाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।